हेलो फ्रेंड्स, आलू दम तो आपने बहुत बार खाया होगा। लहसुन प्याज डालकर आलू दम बहुत अच्छा बनता है, लेकिन आज मैं बिना लहसुन प्याज के आलू दम की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर सक रही हूँ, जो तीज त्यौहार किसी पूजा पाठ में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए एक किलो आलू को अच्छे से धो करके कुकर में हम चढ़ाएँगे। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ वाले छोटे आलू लिए हैं और इसे एक सीटी आने तक कुकर में पकाएँगे। एक सीटी आ चुकी है, गैस बंद करेंगे और उसे निकाल करके थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। एकदम ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो छिलके एकदम चिपक जाएँगे। हल्का सा गर्म रहेगा तभी इस आलू को हम छीलेंगे। इस समय आलू के छिलके बहुत पतले होते हैं, अगर ठंडे हो जाएँगे तो ये छिलके निकलेंगे नहीं, अच्छे से आलू हमारे क्लीन नहीं होंगे। यहाँ पर मैंने सारे आलू को छील लिया है और अब जो है एक फॉक से इसमें हम छेद करेंगे चारों तरफ से, जिससे आलू दम के जो मसाला है हमारे आलू में अच्छे से घुस सके। यहाँ पर मैं आलू को काटूँगी नहीं, साबुत आलू बनाऊँगी। इस तरह से वन बाय वन सारे आलू को मैं फॉक से छेद लेती हूँ अच्छे से। अगर ओवर कुक आलू हो जाएगा और तो ये जब हम छेदेंगे तो आलू हमारे फूटने लगेंगे, इसलिए मैंने इसे सिर्फ एक सीटी आने तक ही कुकर में उबाला है। यहाँ पर मैंने सारे आलू को छेद लिया। ये लास्ट पीस का आलू है, इसे भी मैं छेद के दिखा रही हूँ। देखिए एकदम अच्छे से सारे आलू मैंने छेद के तैयार कर लिए हैं। ये मैंने सारे आलू तैयार कर लिए। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस जला करके कढ़ाई को गरम करेंगे और जब कढ़ाई गरम हो जाएगी तब उसमें हम डालेंगे दो चम्मच मूंगफली के दाने। कच्ची मूंगफली है, यहाँ पर मैं दो चम्मच मूंगफली डाल रही हूँ और इसे लो मीडियम फ्लेम पर एक मिनट पहले भूनूंगी। पहले हम इस मूंगफली को भून लेंगे एक मिनट के लिए और तब साबुत मसाले इसमें हम ऐड करेंगे भूनने के लिए। मसाले जल्दी भुन जाते हैं, मूंगफली भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए पहले मूंगफली को मैंने भून लिया है। और अब इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, साथ में डालेंगे यहाँ पर पाँच छः काली मिर्च और साथ में जाएगी दो छोटी इलायची। साथ में डालेंगे चार पाँच लौंग और इसी के साथ हम डालेंगे एक बड़ी इलायची। वैसे हम ग्रेवी में इलाय बड़ी इलायची कूट करके या क्रश करके डालते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इन मसालों के साथ ही इस बड़ी इलायची को भी भून लेती हूँ लो मीडियम फ्लेम पर। यहाँ पर किसी तेल घी का मैंने यूज नहीं किया है, इसे ड्राई रोस्ट ही किया है। और यहाँ पर देखिए जब हम मसाले भून रहे हैं तो इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। इसे हम टोटल दो मिनट लो मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। जब खुशबू आने लगे और मसाले का कलर चेंज हो जाए तब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे बंद करने के बाद हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसका हम पाउडर बनाएंगे। गैस जला करके फिर हम कढ़ाई को गैस पर गरम करते हैं और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कुकिंग oil. आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग यहाँ पर oil या घी का भी यूज कर सकते हैं। ये अगर आप तीज त्यौहार बना रहे हैं तो आप देसी घी का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और आलू को शैलो फ्राई करेंगे। जब आलू लाइट ब्राउन होने लगे तो इसे हम चला देंगे। चला चला करके चारों तरफ से इसको हमें शैलो फ्राई करना है। जब तक आलू हमारे फ्राई हो रहे हैं, मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं। यह देखिए मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं और इसे मिक्सर के जार में डाल करके इसका हम दरदरा पाउडर तैयार करेंगे। ये मैंने जार में मसाले ट्रांसफ़र कर लिए हैं और अब इसका हम पाउडर बना लेते हैं। यहाँ देखिए थोड़ा सा दरदरा पाउडर तैयार किए हैं। यहाँ पर मैंने इन मसालों का पाउडर बना लिया है और इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस बर्तन में मैं ट्रांसफ़र कर ली और अब इसी जार में मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर रफ़ चॉप करके डालूँगी। बड़े-बड़े टुकड़ों में मैंने टमाटर को कट कर लिया है। इसका मुझे प्यूरी बनाना है। इस टमाटर के साथ ही हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच लिया है और मिर्च तीखी है तो कम कर दीजिए। और आप लोग अगर तीखा का खाना पसंद करते हैं तो बढ़ा लीजिए और कम तीखा खाना का पसंद करते हैं तो कम कर सकते हैं। एक इंच अदरक को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मैंने यहाँ पर इस टमाटर, अदरक और मिर्च का यहाँ पर प्यूरी तैयार किया है। यहाँ पर मेरी प्यूरी बन के तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी फाइन प्यूरी बनी है। और इधर हमारे आलू फ्राई हो रहे हैं। एक बार इसे हम चला देंगे जिससे चारों ओर से सारे आलू हमारे लाइट ब्राउन हो जाएं। ये लो मीडियम फ्लेम पर इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे आलू यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं। इसे एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैं एक बर्तन में इसे निकाल रही हूँ। सारे आलू को मैं वन बाय वन सारे आलू को बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगी। कढ़ाई में देखिए अभी भी तेल बचा हुआ है। ये लगभग डेढ़ चम्मच तेल बचा हुआ है इसमें और इसी तेल में मैं ग्रेवी बनाऊंगी। ये देखिए मैं टेढ़ा करके दिखा रही हूँ, इसमें तेल बचा हुआ है। और साथ में अब यहाँ हम डालेंगे इसी तेल में एक चम्मच जीरा। मैंने यहाँ पर और तेल घी कुछ भी नहीं ऐड किया है। एक तेज़पत्ता, साथ में डालेंगे एक इंच दालचीनी, डाइजेशन के लिए यहाँ पर हम डालेंगे वन फोर्थ चम्मच हींग। आलू दम थोड़ा सा हैवी होता है, तीज त्यौहार पे बनाते हैं, इसलिए इसे थोड़ा सा डाइजेशन का सुविधा का ध्यान रखना है और इसे वन फोर्थ चम्मच हींग डालेंगे, जो हमारे डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहेगा और खुशबू भी इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत अच्छी आएगी। इन सारे मसालों को एक बार हम इस स्पैचुला से चला लेते हैं और अब डालेंगे साथ में यहाँ पर एक चम्मच पचफोरन। पचफोरन में सौंफ, जीरा, मेथी, मंगरेला और अजवाइन होता है। ये पांच मसाले होते हैं और इन पांचों मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा हमारे आलू दम में आता है, इसलिए यहाँ पर पचफोरन डालकर इस स्पैचुला से थोड़ा सा चला देंगे। जब मसाले थोड़े से कलर बदल दें और मेथी हल्की सी ब्राउन दिखने लगे, तब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती है, रंग के लिए डालते हैं। आप चाहें तो तीखी वाली लाल मिर्च अगर पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाला है जो तीखी नहीं है। और इसे जलने से पहले ही इसमें टमाटर, अदरक और मिर्च का जो पेस्ट बनाए थे उसे हम डाल देंगे। अगर हमारी कश्मीरी लाल मिर्च जल जाएगी तो हमारी ग्रेवी का कलर अच्छा नहीं आएगा, इस बात का ध्यान रखना है। गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखना है, नहीं तो मसाले हमारे जलने लगेंगे। यहाँ पर हमारा ये प्यूरी मसालों के साथ पक रहा है और अब इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। यहाँ दो चम्मच मैंने dhaniya powder डाला है और साथ में डालेंगे आधा चम्मच haldi powder. यहाँ jeera पाउडर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर पहले ही मैंने जीरा तड़का में भी डाला है और जो खड़े मसाले भुने थे उसमें भी जीरा है, इसलिए यहाँ पर मैंने jeera पाउडर का यूज नहीं किया है। और इन मसालों को अच्छे से चला करके हम कुक करेंगे। यहाँ देखिए मसाले हमारे गाढ़े हो गए हैं प्यूरी में डालते ही। कितना अच्छा हमारा मसाला निखर के आया। इसे ढक के दो मिनट पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब इसका ढक्कन खोल के हम देखते हैं। यहाँ पर मैं ढक्कन खोल के देख रही हूँ, मसाले अभी अच्छे से पके नहीं हैं, तेल नहीं छोड़े हैं। इसे एक बार चला करके अच्छे से और फिर मैं इसे ढक करके एक मिनट के लिए और पकाऊंगी। एक मिनट हमारा होने जा रहा है। अब इसे खोल करके हम देखते हैं। देखिए मसाला पक गया और तेल भी ऊपर आ गया है मसाले में। इसे चला लेते हैं अच्छे से। और अब यहाँ पर मैं इस जो खड़े मसाले भुनी थी उसका पाउडर बनाई थी उसको ऐड कर देती हूँ। ये मसाले हमारे आलू दम की जान है। इसे डालने के बाद हमारे मसाले में बहुत ही अच्छी खुशबू आने शुरू हो जाएगी, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारे मसालों को ऐड किया है और ये हमारे मसाले के टेस्ट को भी बहुत अच्छा बनाएगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। इसे ढक करके मैं एक मिनट पकाऊंगी और तब तक मैं दो चम्मच घर की दही को, खट्टी दही को फेंट करके तैयार करूँगी। एक मिनट होने जा रहा है, मसाले इधर हमारे लो मीडियम फ्लेम पर कुक हो रहे हैं और मैं दही को फेंट रही हूँ। जब हमारी दही फेंट जाएगी एक मिनट बाद मैं फिर इसका ढक्कन हटाऊंगी। इधर मैं साइड से पानी गर्म करने के लिए एक बर्तन में रख दी हूँ, ग्रेवी में डालने के लिए। एक मिनट हो चुका है और इसका ढक्कन खोल के मसाले का मैं देख रही हूँ। देखिए हमारे मसाले अच्छे से सूख गए हैं, पक गए हैं, इसका रंग भी बदल गया है और इसे हम अच्छे से चला लेते हैं। देखिए हमारा ये मसाला बहुत ही अच्छा खुशबू दे रहा है, एकदम किचन में खुशबू फैल चुकी है। गैस का फ्लेम करेंगे बंद और फेंटी हुई जो दही थी उसे हम इस मसाले के साथ ऐड कर देंगे। गैस बंद करके जब हम दही डालते हैं तो दही फटने का कोई चांस नहीं रहता है। अगर इसे हम गैस जला करके डालते हैं मसाले के साथ तो कभी-कभी दही फट जाती है। अगर बाई चांस अगर हम आप दही को गैस जला रहे तभी डालना चाहते हैं तो गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए, थोड़ा मसाला को ठंडा कर लीजिए और तब दही को ऐड कीजिए, तो हमारा ये दही नहीं फटेगा। लेकिन मैंने यहाँ पर गैस बंद करके ही डाला है और मैं यही सजेस्ट भी करूँगी कि आप भी जब दही डालें तो मसाले को पहले थोड़ा सा ठंडा कर लें, गैस को बंद कर लें, तब दही ऐड करें। गैस फिर मैंने जला दिया और इस मसाले को फिर से मैं चला के पका रही हूँ। देखिए मसाले का कलर बदल गया है और अब डालेंगे साथ में स्वादानुसार नमक। नमक डालकर मसाले को अच्छे से चला लेती हूँ। देखिए दही डालने के बाद मसाले का कलर एकदम चेंज हो चुका है, बहुत ही देखने में यम्मी लग रहा है। और ये फ्राई किए हुए जो आलू हैं जिसे मैंने उबाल करके तैयार किया था उसे इस मसाले में डाल करके अच्छे से चला देंगे। देखिए मसाले में डालने के बाद ये आलू कितने यम्मी लग रहे हैं। अगर आप इस तरह का सूखा आलू दम बनाना चाहते हैं तो आप इसी स्टेज पर पका करके आप ढक करके एक मिनट पका लीजिएगा तो ये सूखे आलू दम बन जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये हमारा सूखा हुआ आलू दम बन रहा है। इसे हम ढक करके एक मिनट पका लेते हैं। देखिए हमारा ये सूखा हुआ आलू बन के तैयार हो जाएगा। ऐसे इसे आप पूरी पराठे के साथ बहुत अच्छे से सर्व कर सकते हैं, सभी बहुत पसंद करेंगे। लेकिन मैं यहाँ ग्रेवी वाला बना रही हूँ, तब यहाँ पर मैं जो पानी गुनगुना करके रखी हूँ वो इस ग्रेवी के लिए ऐड कर दे रही हूँ। पानी ऐड करने के बाद इससे हम एक बार चला देंगे। अगर आलू दम की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो एक लाइक तो यहाँ बनता है और इसे आप अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें। ये देखिए हमारा ये बिना लहसुन प्याज का आलू दम बन के तैयार हो रहा है। मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो उसमें पानी डाल करके उस मसाले को भी मैंने इस ग्रेवी में मिक्स कर दिया है और अब इसे ढक करके दो मिनट के लिए हम पकाएंगे। देखिए यहाँ पर मसाले में उबाल आ रहा है। ये हमारा आलू दम बन के रेडी होने वाला है और इस स्टेज पर इस खड़े मसालों को मैं निकाल दूँगी, जिससे ये बच्चों के मुंह में ना आए। अगर बच्चों के मुंह में आता है तो बच्चे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए इन खड़े मसालों का काम हो चुका है तो इसे हमें इसे निकाल देना होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे आने वाली वीडियो देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। यहाँ कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके मैंने यहाँ पर डाला। बारीक वाले पार्ट को मैंने आलू दम में डाल दिया और जो रेसे बचे हैं उसे साइड कर दिए हैं। और एक बार फिर हम इसे स्पिचुला से अच्छे से आलू दम को चला देते हैं। ये देखिए यम्मी सा टेस्टी सा हमारा आलू दम बनके तैयार हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा एक चम्मच देसी घी डालते हैं। तीज त्यौहार पे जब हम इसे बनाते हैं ना, तो अगर एक चम्मच देसी घी हम इसमें ऊपर से डाल देते हैं तो ये बहुत अच्छी खुशबू इसमें आने लगती है और, और टेस्ट को भी ये देसी घी हमारे आलू दम के टेस्ट को इन्हेंस कर देता है। ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पर बारीक धनिया के पत्ते और एक हरी मिर्च डाला है। अगर आप हरी मिर्च खाना पसंद करते हैं तो ऊपर से एक हरी मिर्च डाल दीजिए और नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आप देसी घी में इस आलू दम को बनाते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है देसी घी डालने का ऊपर से। यहाँ पर देखिए आलू दम मेरा बन के तैयार है। गैस का फ्लेम करेंगे बंद और इसे ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे ये आलू हमारे सारे अच्छे से मसाले में सेट हो जाए और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है ढक्कन खोलने पर। अब देखिए कितना यम्मी सा टेस्टी सा आलू दम बन के हमारा तैयार है। बिना लहसुन प्याज का ही ये आलू दम बहुत ही अच्छा बनता है। एक बार आप जब बनाएंगे तभी आप ये समझ पाएंगे कि कितना यम्मी लगता है। यहाँ हमारा आलू दम सर्व करने के लिए तैयार है। इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। और ये आलू दम आप किसी भी तीज त्यौहार, किसी भी ओकेशन पे, पूजा पाठ में, जिस दिन आप लहसुन प्याज नहीं खाना चाहते हैं, आप बना सकते हैं। ये हमारे बिना लहसुन प्याज के आलू दम की रेसिपी आपके सामने तैयार है। अगर आपको मेरी ये आलू दम की रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे मेरे वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, उस पर कमेंट कीजिए।
और मेरी आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। आपका एक कमेंट हम लोग को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। अगर आपको मेरा वीडियो ना पसंद आए तो आप चाहें तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।